आप लोगों का स्वागत है मेरे एक और वीडियो में। आज का जो टॉपिक होने वाला है वो फिजिक्स से लिया गया है, जो कि है एसआई मात्रक। तो ये Science का टॉपिक नंबर टू होगा और मैंने प्लेलिस्ट बना दिया है 69 bpsc pt science. तो आप उस प्लेलिस्ट को फॉलो करके Science के सारे जितने भी वीडियो बनेंगे इंक्लूडिंग एनसीईआरटी, वो सारे उसी प्लेलिस्ट में डाल दिए जाएंगे, तो आगे करके देख लेंगे, ठीक है। तो इससे पहले मैंने एक और वीडियो बनाया था टॉपिक नंबर वन, जिसमें हम सब मापन के बारे में देखे थे। आज देखेंगे कि एसआई मात्रक, ठीक है, एसआई मात्रक से बराबर bpsc क्वेश्चन पूछता है। 68 में नहीं पूछा था, लेकिन और पहले जो पूर्व में एग्जाम हुए हैं इंक्लूडिंग 67, तो उसमें पूछा गया है। तो एसआई मात्रक एक अच्छा टॉपिक होता है, कभी-कभी पूछ लिया जाता है, ठीक है। तो हम सब एसआई मात्रक को नेगलेक्ट नहीं कर सकते हैं, इसे देख लेते हैं एक बार। और एनसीईआरटी के टॉपिक भी Science के जल्द आएंगे। अभी फ़िलहाल मैंने ज्योग्राफी का शुरू किया हुआ है, तो उसका भी एक ही वीडियो आया हुआ है। तो मैं कोशिश कर रहा हूँ कि मैं बोर्ड पर जाकर आप सबको पढ़ाऊँ ताकि आपको एनसीईआरटी में क्लियरिटी आए, क्योंकि ऐसे में आप समझ नहीं पाएंगे। बाकी मैं एनसीईआरटी का एक अलग से वीडियो आता ही रहेगा, जिसका मैं प्लेलिस्ट बना चुका हूँ। तो एनसीईआरटी ज्योग्राफी का प्लेलिस्ट का निर्माण हुआ है, उसमें आप जाकर फॉलो करेंगे, ठीक है। तो फिलहाल वीडियो को शुरू करते हैं। और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो अच्छी लगेगी तो लाइक कर लेंगे। अभी फिलहाल आप सबके पास 200 दिन है, तो 200 दिन में एनसीईआरटी प्लस pt के जितने भी पॉइंट बनते हैं इंक्लूडिंग मेंस, मेंस के भी मैं शायद डीआई का वीडियो जल्दी बनाकर डालूंगा, तो आप सब देख लेंगे, ठीक है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं एसआई मात्रक से। तो पहला है सयानता। सयानता क्या होता है? किसी चीज़ का गाढ़ापन जो होता है उसी को सयानता बोलते हैं। जैसे शहद और पानी की अगर बात करें तो हनी जो होता है वो अधिक सयानता होगा जल से, क्योंकि जल तो जल भी लिक्विड फॉर्म में है, हनी भी है, लेकिन हनी की सयानता ज़्यादा होगी, वो ज़्यादा गाढ़ी होगी। तो सयानता का एसआई मात्रक क्या होता है? पॉइज होता है। दूसरा है विद्युत धारा, विद्युत धारा का एसआई मात्रक एम्पियर होता है। तीसरा है ज्योति तीव्रता, ज्योति तीव्रता का एसआई मात्रक कैंडेला होता है। चौथा है पदार्थ का मात्रा, जिसका एसआई मात्रक मोल होता है। चलिए आगे देखते हैं। और अब पांचवा देखते हैं जो कि है शोर, जिसको साउंड बोलते हैं, तो इसका एसआई मात्रक डेसिबल होगा। छठा है उच्च वेग, जिसका एसआई मात्रक मेक होता है। मेक जो प्लेन का रफ्तार मापा जाता है वो मेक से मापा जाता है, ठीक है। सेवन नंबर है विद्युत धारिता, जिसका एसआई मात्रक फैराड होता है। आठवां है शक्ति, शक्ति का एसआई मात्रक वॉट होता है। नौवां है प्रतिरोध, जिसका एसआई मात्रक ओम होता है। आप सब पढ़े होंगे टेंथ क्लास में ओम का नियम। दसवां है विभवांतर, जिसका एसआई मात्रक वोल्ट होता है, ठीक है। तो Science के मैं छोटे-छोटे ही वीडियो लाऊंगा जिससे आपको बर्डन ना हो, आप आसानी से कर लेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। ग्यारहवां अब हम सब देखने वाले हैं जो कि है ओजोन परत की मोटाई, जिसको डॉब्सन से नापते हैं। बारहवां है वायुमंडलीय दाब, जिसको बार से नापते हैं। तेरह है आवृत्ति, हर्ट्ज से नापते हैं इसे, एसआई मात्रक इसका हर्ट्ज होगा।
फोर्टीन नंबर है परम ताप, जिसका एसआई मात्रक केल्विन होता है। फिफ्टीन है सोने की शुद्धता, जिसका एसआई मात्रक कैरेट होता है। आप सब जानते हैं कैरेट से सोने की शुद्धता मापी जाती है। शुद्ध सोना 24 कैरेट का होता है। ओके, सिक्सटीन नंबर है उष्मा, उष्मा का एसआई मात्रक थर्म होता है, या इसे आप कैलोरी में भी कैलकुलेट कर सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। टोटल 36 SI unit मैंने सेलेक्ट किया है जो कि एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, तो उसे एक एक करके देख रहे हैं। चलिए 17 नंबर अब हम सब देखते हैं, जिसका है प्रकाश वर्ष। मैंने बताया था प्रकाश वर्ष के बारे में पिछले वीडियो में, आप देखे नहीं है तो देख ले। तो प्रकाश वर्ष का एसआई मात्रक दूरी है। 18 है बहते जल की गति का माप, तो इसको क्यूसेक से मापते हैं। 19 है बल, बल का एसआई मात्रक न्यूटन होता है। बीस है बल आघूर्ण, जिसका एसआई मात्रक न्यूटन मीटर है। इक्कीसवां है जड़त्व आघूर्ण, जिसका एसआई मात्रक किग्रा प्रति वर्ग मीटर है, ठीक है। बाईसवां है प्रतिबल, तो इसका एसआई मात्रक न्यूटन प्रति वर्ग मीटर है। चलिए आगे बढ़ते हैं हम सब। तेईसवां है पृष्ठ तनाव, जिसका एसआई मात्रक होता है न्यूटन प्रति मीटर। चौबीसवां है आवेश, आवेश का एसआई मात्रक होता है कुलम्ब। पच्चीस है चुंबकशीलता, जिसका एसआई मात्रक है हेनरी प्रति मीटर। छब्बीसवां है प्रेरकत्व, जिसका एसआई मात्रक होता है हेनरी, ठीक है। सत्ताईसवां है विद्युत विभव, जिसका एसआई मात्रक होता है वोल्ट। अट्ठाईसवां है चुंबकीय फ्लक्स, जिसका एसआई मात्रक होता है वेबर। तो ये टोटल 28 हो गए SI unit, जो कि बार बार एग्जाम में रिपीट हुए हैं। 67 bpsc तक तो रिपीट हुए ही हैं, और छोटे बड़े एग्जाम में खास करके daroga, सिपाही, इन सब का एग्जाम जो होता है, रेलवेज के एग्जाम में ये सारे प्रश्न बार बार पूछे जाते हैं, तो उसके लिए भी महत्वपूर्ण है। यहाँ तक कि दसवीं की दसवीं में भी पूछे जाते हैं मैट्रिक के एग्जाम में। चलिए आगे बढ़ते हैं और कुछ बचे हुए SI unit है उसे भी हम सब देख लेते हैं। तेईसवां है पृष्ठ परावैद्युतता, जिसका एसआई मात्रक होता है वर्ग कुलम प्रति न्यूटन वर्ग मीटर, ठीक है। थोड़ा बड़ा है, आप, आप एक दो बार अभ्यास करेंगे तो याद हो जाएगा। तीसवां है आवेग, जिसका एसआई मात्रक है न्यूटन प्रति सेकेंड। इकतीसवां है विकृति, इसका कोई मात्रक नहीं होता है, फिर भी मैं लिख दिया हूँ क्योंकि एक बार एग्जाम में पूछ लिया था, ठीक है। तो बत्तीसवां है दाब, दाब का एसआई मात्रक पास्कल होता है। तैंतीसवां है पारिस्थितिकी दाब, जिसका एसआई मात्रक बार होता है। थर्टी फोर है कंप्यूटर, कंप्यूटर का एसआई मात्रक बाइट, यानी कंप्यूटर को किससे मापते हैं, बाइट से मापते हैं। चलिए और दो बचे हुए हैं उसे देखकर वीडियो का अंत करेंगे, ठीक है। पैंतीसवां है ज्योति फ्लक्स, जिसका एसआई मात्रक होता है ल्यूमेन, और छत्तीसवां है तरंगदैर्ध्य, जिसका एसआई मात्रक होता है एंगस्ट्राम, ठीक है। तो ये था SI unit, जो कि अति महत्वपूर्ण SI unit थे। 36 मैंने इसमें जोड़ा है, तो 36 अगर आप याद कर लेंगे तो SI unit से प्रश्न नहीं छूटेगा, अगर bpsc SI unit से प्रश्न करती है तो, ठीक है। तो वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे और लाइक कर लेंगे। और एनसीईआरटी का वीडियो जो है आपका, जितने भी एनसीईआरटी हैं सिक्स से लेकर ट्वेल्थ तक ज्योग्राफी के, सिक्स से लेकर के ट्वेल्थ तक science के, और इकोनॉमिक्स के कुछ एक दो खास करके इलेवेंथ के, पॉलिटी के इलेवेंथ के, तो इन हिस्ट्री का इलेवन ट्वेल्थ दोनों का तो ये सारे एनसीईआरटी के जो वीडियोज़ हैं वो आपको जल्द जल्द मिलेंगे, शॉर्ट नोट्स के रूप में मिलेंगे, ताकि आपको एक क्लैरिटी आना चाहिए कि अक्षांश क्या होता है, इक्वेटर क्या है, देशांतर क्या होता है। तो ये सब की जानकारी आपको होनी चाहिए, तभी आप मेंस में टैकल कर पाएंगे। ठीक है, मेरी मेहनत अच्छी लग रही हो तो जरूर चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।